नमस्कार आपके साथ मैं हूँ गौराव अग्रुआल वक्त हो चुका है फुल एंड फाइनल का और फुल एंड फाइनल में जो कवर स्टोरी से सबसे पहले आपको वो बताते हैं लेके सबसे बड़ी कवर स्टोरी क्लस्टर हमला रूस का बदला आखिरी क्लस्टर हमला किस ने किया और रूस किस से बदला लेना चाहता ये बताएंगे दूसरी बड़ी cover story है बेलारूस से attack, बेलारूस से संसरी खेस खुडासा और इसके लावा एक तीसरी जो हमारी आज की cover story है वो है बाइडन नाराज क्यों नाराज है बाइडन? क्या जलन्सकी से नाराज है या किसी और से नाराज है? ये सब आपको बताएंगे लेकिन हमेशा की तरह सबसे पहले शुरू करते हैं आठ बड़ी खबरों के साथ पुतिन लुकाशेंको की meeting हुई है सेंट पीटर्सबर्ग में दोनों नेता मिले हैं पुतिन और लुकाशेंको की ये meeting क्या कहती है? ये बड़ी खबर है वार के बीच सेंट पीटर्सबर्ग में दोनों नेताओं की बुलाखात हुई है दूसरी बड़ी खबर लेखराते हैं जल्दी से आपके लिए औरेसा में रूस ने कैलीबर मिसाइल से हमला किया है औरेसा में रूस ने कैलीबर मिसाइल से अटैक किया औरेसा के यूकरेनी गवर्नर ने दावा किया बड़ी खबर यूकरेन के लिए अब नहीं लड़ेंगे वैगनर्स वाइट हाउस के प्रवक्ता का बड़ा दावा यूक्रेन के लिए अब वाइट हाउस के प्रवक्ता का बड़ा दावा अखली खबर देखें क्लस्टर बब मिलने से यूक्रेन बाटल फ्रंट पर हुआ मजबूत अमरीकी डिफेंस ओफिशल का ये दावा है क्लस्टर बब मिलने से यूक्रेन मजबूत हुआ है अमरीकी डिफेंस ओफिशल का ये दावा है देखिए पाचवी बड़ी खबर यूक्रेन के सुरक्षित होने में लग जाएंगे कई दशक देश के बड़े हिस्से में बिच चुकी है माइन्स जो की अब बनी रहेंगी जान लिवा एक और खबर जो भी हमने आपको दिखाई थी यूक्रेन के लिए नहीं यूक्रेन में अब नहीं लड़ेंगे वैगनेस जो हमारे पास जानकारी आ रही है यूक्रेन में वैगनेस अब और नहीं लड़ेंगे इसके लावा एक और बड़ी खबर जुडिशल रिफॉर्म के खिलाफ इसरेल में घुस्ता है अब येरुशलम में भी सरकार विरोधी मार्च निकाला जा रहा है जुडिशल रिफॉर्म को लेकर नेतनियाहू बहुत दिनों से वहां पर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन जो रह आने पर हैं और अब येरुशलम में भी देखिये कितना लंबा एक सरकार विरोधी मार्च इस जुडिशल रिफॉर्म के विरोध में निकाला गया अब बात करते हैं कुछ और बड़ी ख़बरों की यूकरेन के वार फ्रंट में रूसी टैंक की गोलावारी स्वक्त की बड़ी ख़बर टी-72 टैंक से रूसी फोर्स का भीशल हमला तीन यूकरेनी संद ठिकानों को किया ध्वस्त रूस ने यूकरेनी टैंक को निशाना बनाया रूसी टैंक से यूकरेनी टैंक पर अटैक किया दोनों और से जबरदस्त गोलावारी रूस ने यूकरेनी टैंक को निशाना बनाया यूकरेनी टैंक को रूस ने निशाना बनाकर ध्वस्त कर दिया दोनों और से जबरदस्त गोलावारी हुई तर यूकरेन के क्लस्टर बंब से आनी शुरू हुई तबाही की तस्वीर जी हाँ जिस क्लस्टर बंब को लेकर इतना हंगामा हुआ अब उसका इस्तमाल होने लगा है और उसके इस्तमाल से अब तबाही की तस्वीरे भी सामने आने लगीगी जैपोरीजिया के रूसी कबजे वाले इलाखे में हमला किया गया क्लस्टर बम के इस्तमाल से दो लोगों की मौत हो गई ये देखिए एक क्लस्टर बम जैसा कि हमने आपको कई बार बताया कि कैसे एक बड़े बम में कई छोटी छोटी बॉमलेट्स होती हैं जो एक साथ एक क्लस्टर में धमाखा करती हैं कई बार ये एक्स्पोर्ड हो जाती हैं और इसके बाद फिर ये जो यहाँ पर एक्स्पोर्ड नहीं होती वो फिर आगे चलकर सिविलियन्स के लिए खत्रा बन जाती हैं जिसकी वज़ासे कई देशों में ये बैन है लेकिन इसके बाद देखिए यूक्रेन में कैसे अब यूक्रेन की वार में यूक्रेन इस क्लस्टर बॉम का इस्तमाल कर रहा जिसमें दो लोगों की मौत की कबर है फ्रेंट लाइन पर रशियन जनरलिस्ट की मौत हो गई जैपूरिज्या इलाके में इस बंविस्पोर्ट में एक रशियन जनरलिस्ट की मौत हुई है ब्रूस का दावा है कलस्टर बंब से इस जनरलिस्ट की मौत हुई है रशियन डिफेंस मिनिस्टर ने आरोप लगाया यूएस के क्लस्टर बंब से यूक्रेन ने अटैक किया था जिसकी जद में आकर इस रशियन जर्नलिस्ट की मौत हो गई आई आपको बिग वाल पर दिखाते हैं इस बारे में यूक्रेनी अटैक में कैसे जाने माने जर्नलिस्ट की मौत हो गई जल्दी से बिगवल पर आपको इस बारे में जानता रही देते हैं फिर अपने महमानों के पास चलेंगे देखे यूक्रेनी आटलरी अटेक की जपेट में आये रूसी पत्रकार रोस्टिस लाव जुराबोबले जुराबले कैसे यहाँ पर आए आगे आपसे देखे घायल जुराबले को आनन फानन में फील्ड से बैटल फील्ड से निकाला गया लेकिन उनकी मौत हो गई रूस का दावा यूक्रेनी क्लस्टर बम के शिकार हुए जुराबले चार और पत्रकार इस दौराण जखमी हो गए रुशियन न्यूज अजन्सी आर आई ए के लिए वार कवर कर रहे थे रोस्टिसलाव जुरावलेव यूएन में रुशियन डेपुटी अंबैसडर ने कहा सभी मॉरल लाइन को पार कर गया यूकरेन घटना के खिलाफ रूस ने बहुत ही सक्त अंदाज में यूकरेन से बदला लेने की बात कही है और देखें इस पर बात करने के लिए मेरे साथ कुछ खास मिमाने मेरे साथ ब्रिगेडर संदीप थापर है अस डिफेंस एक्सपर्ट अशोक सजनार सार है और मेरे साथ यहाँ पर जनल बक्षी भी थोल दिरे में जुड़ेंगे जिन साम इस बारे में बात करेंगे लेकिन ब्रिगेडर थापर सबसे पहले आप से शुरू करता हूँ यह जो रशियन जर्नलिस्ट की मौत है यह कितना बड़ा मुद्दा बन सकता इस बार में देखेंगे जब जर्नलिस्ट बार फिल्म में जाते हैं तो उन्हें बता होता है कि डेजर क्या है वैसे तो जो forces होती हैं जिनके लाके में हो जाती हैं उनको इतनी नजदीक नहीं जाने देते जिसमें के लेकिन कामंटर हांज वेकर उनको नुक्सान होते लेकिन यह किस तरह से आगे चला गया या जिस जगा पे था यह पर बॉंबिंग हुई तो यह सब मुद्धा उठेगा लेकिन मुझे नहीं लगता है कि बहुत बढ़ी जाने जाने तो यह क्या एसकलेट करेगा आपको लगता है क्लास्टर बाम का यूज दोन मूलक इस्तमाल कर रहे हैं रष्य हो इस्तमाल कर रहे हैं यह ट्रिजेंटबन सिस्टम है वार में इस्तमाल करने का हमारी इन दुस्तान में के अि craftор फाइब फार्याड पैस है पर यह है कि ध्यान से लिस्तमाल किया जाता है responsible nations इसको जिम्मेदारी से यूज करते हैं ताकि सेवे लाठे में ना जाए जो प्रजेक्ट है उसे बहुत सारे चोटे बांग होते हैं जो कभी एरिये को कवर कर लेते हैं तो उसमें काफी नुकसा होता है जो टुप्स होते हैं इंट्रेंश टुप्स होते हैं या खुले में होता है या पक्तरबंद गाड़ियां पक्तरबंद तो नहीं दूसरी गाड़ियां होती हैं लोग उपर तो उसको नुकसार होता है सिमिलिंस को भी नुकसार होता है तो बड़े भ्यान से इस्तिमाल किया जाता है बैटल फ्रीड के बाहर जारा तर नहीं इस्तिमाल किया जा पर बदले की तैयारी यह कहा है रूस ने मॉस्को ने कहा यह प्राक्टिस ओफ टेरर है यूकरेनी कलस्टर बम से मौत हुई है यह रूस ने कहा है खारकीव में रूस ने बड़त बना ली है रूसी पोर्च ने एक रेलवेश टेशन पर कबजा किया है आसपास के बड़े हिस्से पर रूस का कबजा अमरीगी मीडिया की रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है एक और बड़ी खबर है पूर्वी यूकरेन में रूस का भीचल काउंटर अटैक अब आपको दिखाते हैं इस यूकरेन में रूस का भीचल कॉंबट अटैक एक दिन में 40 कॉंबट एंगेजमेंट किये हैं रूस ने 24 घंटे में रूस की 85 एर स्ट्राइक 24 घंटे में रूस का 81 टाइम्स 81 बार MLRS अटैक यूकरेन के अगदिव का और मारिंका में यह हमला किया रूस ने आई आपको बिग वॉल पर इस बारे में जानकारी देते हैं पुतिन का टारगेट पूर्वी यूकरेन और यह पूर्वी यूकरेन अगर पुतिन का टारगेट है तो कहां पर है आप समझें यह देखिए MLRS अटैक 81, एर स्ट्राइक 58, आटलरी अटैक 21 और लैंड स्ट्राइक 12, कुल की बात करें तो एक दिन में 122 मिलिटरी अटैक हुआ कहां पर यह हमला पुप्यांस्क में यह हमला हुआ है इसके अलावा आप देखे यूकरेन में लीमन में यह जो डीपियार का रीजन है रूस बिलकुल उसको वहां से टस्स से मस नहीं हो रहा और जहाँ जहाँ भी उसके आसपास यूकरेन दिखता है, वहाँ वो अटैक कर रहे हैं और यह जो इस उक्रेन में अटैक है बिल्कुल इसी लाइन पर देखता है क्योंकि बाखमुत में, लीमन में, मारिंका में, हर जगा उक्रेन रूस की फ्रंट लाइन को तोड़ने की कोशिश कर रहा है तो मतलब क्या यह मानें कि अब इतने दिनों बाद एक सेंस मिलता है रूस की स्ट्राटिजी का कि जहां हैं वही रहेंगे आप न आगे न पीछे जी बिल्कुल आठी के रहे हैं गारग क्योंकि मेरे विचार से यही स्ट्राटिजी बनी हुई है रूस की जो जो काउंटर ओफेंसिव है योकरेन का उसको पूरी तरीके से फेल करना है उसको बिल्कुल भी आगे सफल नहीं होने देना है और यह उन्होंने पहले भी कर दिया था जो वहां पर अपनी डिफेंसिज इतने ज्यादा उन्होंने स्ट्रॉंग बना रखे हैं जो उसको तोड़ने के लिए जैसे कहा जाता है हमारे जो डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं वो बताते हैं जो अगर कोई ओफेंसिव फोर्स लगाता है जहां पर ये डिफेंस उनके विरुद्ध लगा हुआ है उनको तीन गुना ज्यादा वहां पर फोर्स लगाने का प्रयोग करना पड़ेगा और उनको एक्विप्मेंट भी काफी हताहत हो चुके हैं पिछले सोला सतरा महीने से जब से ये युद्ध चल रहा है तो इसलिए मुश्किल होता है वो है अपने युनों विद बैक तुद वाल तो अब देखना पड़ेगा आगे चलते हुए जो क्या हालात होते हैं और ये जो अग्रेसिवनेस है ये है वगरा यहां पर जो अपने अटैक करने हैं तो वो भी वो जारी रखे हुए हैं और अपने डिफेंसिव पोजिशन को भी बहुत जोरों से वो बनाए रखे हैं चीक बात कुप्यांस के रूसी फोर्स का एक बड़ा टैक सामने आया है अब आपको ये अटैक दिखाते है कुप्यांस के बड़े लाखे में रूसी फोर्स आगे युक्रेनी फोर्स को पीछे धकेलने का दावा किया है रूस के कुप्यांस पर कबजे की जंग में रूस आगे और लूहांस में रूसी वेस्टन ग्रूप का बड़ा एक्शन वफर्स जोन बनाने की तैयारी में रूस्टन नदी के लाखे पर कबजे की कोशिश है प्रिटिश इंटेलिजन्स के हवाले से ये बड़ा दावा किया गया है और लूहांस में रूसी वेस्टन ग्रूप का बड़ा दावा आए तीन खबरें आपको तीन सफिरों के साथ दिखाते हैं और आपको इस बारे में ओर डिटेल देंगे बिग वॉल पर लूहांस के बारे में लेकिन देखिए कोप्यांस के बड़े लाखे में रूसी फोर्स कोप्यांस को पीछे धकेलने का दावा दौसी तरफ औसकी नदी के इलाखे पर कबजे की कोशिश ब्रिटिश नदी के खिनारे कबजा करने की कोशिश कर रहा है रूसी ग्रुप ने आक्शन किया और लूहांस के रूसी फोर्स का बड़ा आक्शन अब आप देखिए पूर्वी लूहांस के लाका है पूर्वी लूहांस यहाँ पर लिमन और कोप्यांस यहाँ पर आगे बड़ती दिख रही है रूस की सेना जबकि अगर बाखमुत की बात करें तो दक्षन बाखमुत में अभी फिर से टकर यहाँ पर और जोरदार शुरू हो गई है यहाँ पर रूस और यूक्रेन के बीच कलिस्चीव का जो वहां का एक इक इलाका है वहां पर यह टकर चल रही है अब जरह देखिए यहाँ पर और क्या जानकारी आ रही है यहाँ पर जहाँ पर आगे बड़े हैं रूस के सैनिक उत्तरपूर खारकीव की बात करें तो माका ने ओ रेलवे स्टेशन पर कबजा किया यह पूरा इस्ट यूक्रेन जो आपको दिखा रहे है यह आप देखिए यह जो है खारकीव लुहांस अभी यूक्रेन के हम बात कर रहे थे लीमन की बात कर रहे थे कोप्यांस की बात कर रहे थे मारिंका की बात कर रहे थे यह खारकीव में एक स्टेशन पर कबजा कर लिया है यह जानकारी आ रही है रूस ने कबजा किया है एक लाख रूसी सैनिक वहाँ पर मौजूद है और इसके अलावा भारी एर स्ट्राइक की जा रही है यूक्रेनी फोर्स को भारी नुकसान का दावा किया गया है ब्रिगेडे थापर ये जो मैंने अभी अमबास्टर सजिनहार से बात की थी मैं आप से भी इस पर एक लारिटी लेना चाहता हूँ क्या ये जो रूस एक तो हमने वो हमला देखा था जो क्रीमया पर जिसके बाद रूस ने ओडेसा पर बहुत बड़ा अटाक किया और फिर ये इस्टर्न यूक्रेन पर पूरा फोकस ये फोकस क्या बताता है सर इस्टर्न यूक्रेन पर रूस का अब उसको नजर में आ रहा है कि मैं यूग्रेन नीपर रिवर या अखीब तक महीं पहुंच सकता बहुत मुश्किल है तो वो क्या कर रहा है कि जिसे कहते हैं सलामी सलाइसिंग उसने डॉनबास इलाके ऊपन खारकेब लोहान से लेके दोनस मरिया पॉल खेर से नीचे तक पूरे उसने एक चंट अपने कबजे में कर लिया है और वहाँ पर वो अपनी डिफेंसिव पोजीशन दिख्यार कर रहा है स्ट्रॉम डिफेंसिव पोजीशन दिख्यार कर रहा है उसके दो मक्सद हैं एक इसको सिक्योर करना आपके लिए दूसरा वो चाहता है कि युक्रेन तो लड़ेगा क्योंकि उसका अलाका है युक्रेन आके अटैक करेगा जैसे बैसे साथे का थ्री स्टु वन स्टरटी च तो जब वो वीक हो जाएगा तब 3-4 महिने बाद रश्या हो सकता है अपना असली गेम प्लान लाए कहीं और से असॉल्ट करें जबकि युक्रेन को डिफेंस करने की लिए उसके पर शक्ती न मचे तो यह मोटर मोटर तोर पर यह प्लान है फिलहाल तो रश्या का डिफेंस केल रहे हैं तो यह मेरे साबसे उसका प्लान लगता है जो हुआ है अब है अमरीकी ब्रैडली टैंक को ध्वस्त किया है रूसी संकों ने वीडियो जारी करके दावा किया है कई यूक्रेनी वीकल और टैंक नस्ट हो गए है रूस के एक ही हमले में यूक्रेन को भारी नुक यह पाइस का पाइडना लवीव में यूक्रेनी सान ने बेस पर बड़ा हमला हुआ है रूसी हमले में कई विडेशी रड़ा लड़ाकों की मौत हो गई है रूस के रक्षा मंत्राले का बड़ा दावा मिलिटरी अकाडमी पर लॉंग रेंज मिसाइल अटैक किया गया है लवीव जो की पॉलैन से लगता हुआ है वहां पर एक यूक्रेनी सान बेस पर बड़ा अटैक किया गया और इस हमले में कई वि विदेशी लड़ाकों से जीतेंगे जंग अब ये भी एक सवाल है लवीव में विदेशी लड़ाकों के बेस पर रूस ने अटैक किया मिसाइल अटैक में कई विदेशी लड़ाकों के मारे जाने का दावा किया रूस में युद्ध में अब तक करीब 5,000 विदेशी आपके धून रहे हैं और देखिए जनल बक्षी इस वक्त हमाई साथ जूल चुके हैं जनल बक्षी बहुत स्वागत है आपका फुल एंड फाइनल में सर्थोरी दिर में हम जूल पाए आपसे लेकिन सर यहां पर एक क्लस्टर बंप के इस्तमाल को लेकर अभी हमने बात किया और इसके लावा अब लवीव में इस्टन यूक्रेन पर जो रूस का फोकेस है उस पर बात की है नेक्स्ट टोरी जो अभी हम बात कर रहे है वो है लवीव में एक मिल्टरी बेस पर रूस के अटैक की जिसमें ये दावा किया गया है कि इसमें फॉर्नर्स थे सबस्यादा के लडाके थे और करीब 5000 लडाकों की मौत भी हो गई है तो ये फॉर्नर्स की हाइरिंग तो से बतलब रूस पे आरोप लगता है मसनीरिस को हायर करने का लेकिन यूक्रेन भी कुछ वैसा ही कर रहा है यूक्रेन तो बहुत धेर से क्या शुरू से वैसा कर रहा है और जो प बीब के तुरू आपकी बहुत सारी उनकी वार सप्लाइज मुनिशन आते हैं और वहां पे इनके ट्रेनिंग सेंटर्स हैं ये फॉर्न लडाकों के बेसिस हैं वहां जिनको रूस एक लेजिटिमेट टार्गेट है वो टार्गेट कर रहा है मैं बताना चाहता हूं कि की तरह ये जो एक लाख रूसी सेनिकों का जमावणा खार्कीव के ऑपसिट यूक्रेन की इंटलिजन्स बता रही है और जो उनके साथ 900 टैंक 400 अर्टिलिरी गंज हैं ये उनका कांटर अपेक्शन लगता है जो उनने नौर्थ की साइट किया है खार्कीव की साइट किया ह इसका मतलब जो भी प्रेशर बन रहा है साउथ में इस्ट में उसको हटाने के लिए उसके उपर दबाव डालने के लिए to make them move out from there and release pressure in the south ये बहुत अच्छा तरीका है बहुत अच्छा concept है कि आप नौर्थ में अटैक करें और खार्कीव का जो इलाका है जो उनने लूज क कर रहे थे ऑस्टिल रिवर की लाइट पे तो उसकाथ अमेरिकन सैटलाइट ने पीछे हटने का भूब टिकाप कर दिया और रूस को बोला की सीदा हम ना कर दो जैपोरीजिया में यूक्रेन को बड़ा नुकसान हुआ है एक बड़ी खबर यूक्रेनी काउंटर ओफेंसिव फिर वहाँ पर फेल हुआ है जैपोरीजिया में यूक्रेनी काउंटर ओफेंसिव फिर वहाँ पर फेल हो गया ओपरेशन में मारे गए कैई यूक्रेनी सैनि वार जोन में दिखी सैनिकों की कई डेड बॉड़ी और बड़ी खबर आपको दिखाएं ओडेसा में रूस की बीशन बंबारी की खबर रियाईशी इलापों में मिसाइल अटेक किया ओडेसा में रूस ने कई बिल्डिंग और धार्मिक संस्थानों को नुकसान पहुचा है मिसाइल हमले में दो की मौत और 21 गायल की खबर है और उसी हमले में ओडेसा चर्च को भारी नुकसान पहुचा है ये भी एक बड़ी खबर आ रही है ओडेसा के गवर्नर का दावाद चर्च की दीवारें तूट गई चर्च की दीवार और छट को नुकसान पहुँचा है रूस पर मिसाइल हमले का आरोप है तो देखिए जो हम धार्मिक संस्तानों की बात कर रहे थे कि रूस कैसे यूक्रेन का एक काउंटर ओफेंसिव फेल हो गया, वार्जोन में कई डेट बॉडी दिखी सैनिको की, इसके लावा आप देखिए ओडेसा में रूस ने भीक्षल बंबारी की, कई धार्मिक संस्थानों पर आरोपे की उसने बंबारी की इसको समझ सकते हैं को लैटर डामेज क्योंकि अगर देखिए दो बाते हो सकती हैं, एक तो जो उन्होंने जान बूज कर इसके उपर चर्च के उपर अटैक किया हो, जो कि ऐसा प्रतीत नहीं होता है जो नहीं करना चाहिए, हलाकि हमने देखा है जो रूस के बहुत सारे जो हमले हुए हैं, हलाकि वो कहता है जो वो सिबिलियन टार्गेट्स नहीं करता है, वो केवल मिलिटरी इंफरस्ट्रक्टर जो यूकरीन का है, उन्हीं को टार्गेट करता है, परन्ती हमने देखा है, जो बहुत ही, ऐसे हैं, सोशल इंफ्रास्ट्र Lieutenant है, चाहे hospital है, schools है, crash है, और परकार के बहुत सारे, ऐसे civilian targets हैं, जो की hit हुए हैं. बहुत शेहरों में hit हुए हैं. परंतो फिर भी religious establishment को, क्योंकि दोनों रूस भी और युक्रेन भी Christian Orthodoxy को बिलीव करते हैं, Orthodox Church को बिलीव करते हैं, तो ये मान लेना कि वो जान बूझ कर उसो करेगा, तो दूसरा है जो अगर वो बिना जान बूझ कर तो ये मेरे विचार से थोड़ा incompetence बताता है, जो क्योंकि आपके missile आप भेज रहे हैं, आपको बिल्कुल मालूम होना चाहिए, आजकल तो बहुत ही precision वो हो गया है, target precise आपको पता चल जाता है, तो परंतो फिर भी obviously थोड़ा ये incompetence है जिसकी वज़े से चर्च को भी नुकसान पहुंचा है, तो उनको देखना पड़ेगा जो इसको कैसे आगे चलते हुए, इसको इसमें और आगे ऐसा नुकसान नहीं पहुंचाया जाए, जो आपने कहा है, जो ऐसा damage है, इस बिना जाने उनका किया गया है, बड़ इसको ये competence ऑने प्रूपो इसमभाने बनी की ओर बसकान पहुंचा है, कि जलनस्की ने रूस पर हम्ले काँ बदला लेंगे, ये जलनस्की ने दावा किया है, तो देखिए यहाँ पर आपको वो तस्वीरे दिखा देता हूं है जलेंसकी जब वहाँ पर चर्च पर हमले का बदला लेने की बात कर रहे हैं तो वो तस्वीरे आपको दिखा देता हूं यह वही चर्च है जो रूस के हमले में खशतिक रस्त हो गया आप देख सकते हैं दीवारे, खिर्किया, दर्वाजे, छट सब को नुकसान पहुँचा है रूस के इस मिसाइल अटैक में यह ओडेसा का एक चर्च है जिसको यह नुकसान पहुँचा है जिसके बाद जलन्सकी आग बबुला हो गया और रूस को खरी खोटी सुनाने लगे इन बुराईों की कोई माफी हो ही नहीं सकती हमेशा की तरह इस बुराई का अंत भी एक दिन जरूर होगा ओडेसा की घटना का बदला लेंगे और उन्हें यह महसूस कराएंगी ओडेसा में कैथिट्रल पर अटैक में एक की मौत हो गई है 19 घायल है हम शांती बहाल करेंग और इसके लिए रूसी बुराई का अंत करना होगा यह जलेंस्की ने कहा है लेकिन जलेंस्की यहाँ पर जो कह रहे हैं और जो हो रहा है क्या उसमें तार्ता में दिखता है एक और बड़ी ख़बर दिखाता हूँ मैं आपको पूरे दक्षिन और पूर्वी यूकरेन में एयर रेट साइरन बज रहे हैं ओडेसा में धवाके के बाद भीशन आग लग गई है कीव के कबजे वाले डॉनस में भी अटैक जैपोरीजिया में भी कई बड़े हमले तो जलेंस्की का खुन खौल रहा है और यहाँ पर रूस के हतियार तबाही बचा रहे हैं यह तबाह चर्च को हुए नुकसान पर रूस ने भी एक रियाक्शन दिया है ओडेसा में चर्च को हुए नुकसान पर रूस का बयान आ गया है रूस ने चर्च पर हमले से इंकार किया यूकरेनी डिफेंस सिस्टम से चर्च को नुकसान हुआ यह रूस ने कहा है उन्होंने कहा कि इ एयर डिफेंस सिस्टम के इंटरसेप्ट रॉकेट के मलबे से हुआ है तो देखें ये चार्च वाली खबरें आपको तीन दिखाई मैंने आपको मिजल्दी से यहाँ पर ब्रिगेटर थापर से एक बात कर रहे तो ब्रिगेटर थापर ये रूस का जो दावा है ये जरा बता से हुआ है क्या रेश्या के विजाइल से हुआ है या काउंटर के डिफेंस से हुआ है ये तो अटले दोनों साइड लगाते रहेंगे किसी टाइम बाद में जब प्रूफ आएगा असल में या कोई वीडियो ऐसा कैक्चर हुआ हो क्योंकि आप एक विजाइल का जो पर उंगलिया उठाते रहेंगे बाद में जिसका टर्रेटिव ज्यादा प्लॉजिबल लगेगा वो माना जाएगा तो इस टाइम मेरे साफ से यूकरेन का जो टर्रेटिव है जो कह रहा है हमारे चर्चिस को टागेट किया गया है वो लोग ज्यादा विश्वास बजाएगे रश्या चीक रूसी अटैक में एक अमेरिकी वाहन तबाह हो गया वो ख़बर आब आपको दिखाते हैं यूकरेन को जो अमेरिका से ब्रैडली विकल मिले थे वो तबाह हो गया आटलरी अटैक में ब्रैडली मिनिस्तना बूत कर दिये रूस ने ड्रोन कैमरे मे कैद हुई हैं तबाही की तस्वीरें बिलारूस से अटैक जी हां बिलारूस में वैगनर की बड़ी तैयारी बिलारूस में दिखे वैगनर के मिलिटरी वीकल सैकलों की तादाद में दिखे हैं ये मिलिटरी वीकल ये देखे हैं ये इमेज हम आपको दिखा रहे हैं सेटलाइट इमेज़स हैं जो यहां पर ली गई हैं सेटलाइट से और ये बताती हैं कि कैसे सैकलों की तादाद में वहाँ बेलारूस में वैगनर के मिलिटरी वीकल खड़े हैं सेल इलाखे से आई हैं ये सेटलाइट तस्वीरें पॉलैंड से सटे बॉर्डर के नस्दीक भी तैनाती देखती है तो क्या बेलारूस से एक बड़े अटैक की तैयारी हो रही है वाया वैगनर आईए ज़रा इस बारे में आपको जानकारी देते हैं जल्दी से बेलारूस में वैगनर के सबूत अब मिल गए है और वो सबूत बताते हैं कि कुछ बड़ी तैयारी चल रही है बेलारूस से एक संसरी खेस खुलासा पहले आप इन सटलाइट इमेज़ को देखिए ये जो आपको दिख रही है तस्विरे ये वीकल्स है ये गालियां हैं ये देखे ये एक दो तीन चार पाँच एक दो तीन चार पाँच एस साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा बतलब 60-70 गालिया तो इस चंक में खड़ी है करीब इतनी इधर दिख रही है करीब उससे जादा कहीं यहाँ पर दिख रही है 100-100 गालिया तो यह जो गालिया खड़ी है यह आखिर यहाँ पर क्यों है बेलारूस में वो भी बॉडर के नस्दीक जल्दी से जनल बक्षी के पास जाओंगा जनल बक्षी आप कैसे रीड करते हैं इस डिप्लॉइमेंट को इन इमेजस को देखिये जब वो फेल्ड को हुआ था रशा में उस वक्त अटकने लगाई जा रही थी कि यह नूरा कुष्टी है इस इस फॉल्स फ्लाइग वो कर रहे है यह भी अटकन लगाई जा रही थी कि बहुत सारा पैसा युक्रेनियन इंटेलिजेंट शाहिद सी आईये ने रिप्रेगोजिन को देने की कोशिश करी थी तो वो खा के उन्होंने नूरा कुष्टी की नाटक किया और फिर मॉस्को के पास से आ गए अब उनको डिप्लॉई किया गया है बेलारूस का का रहा है कि ये कावर प्लैंग के एतहत है कि वो बेलारूस में जाकर वो जो भी कुछ आपरेशन ओफिंसिव करते हैं एक वो जो कॉरिडॉर है पोलैंड और लुटियानिया के बीच में गराड की तरफ जाती है वहाँ पर ओफेंसिव एक्शन करते हैं या फिर वो पॉलैंड की तरफ भी ओफेंसिव एक्शन कर सकते हैं और वहाँ रूस को शर्याम दिनाइबिलिटी है इसाब हमने तो इनको निकाल दिया इन्होंने तो हमारे खिलाफ बगावत की थी हमारा आप इनसे कुछ लेना देना है नहीं आप वैगनर से पूछे तो ये बड़ा कर्मिनियंट कवर है कि अगर वैगनर कुछ भी ओफेंसिव कारवाई तो फिर मेरा नेक्स क्वेशन होगा ये नॉमली किसी बड़ी हरकत के पहले ही गाडियों का जमावड़ा ऐसे किया जाता है तक कि मूद इन्वांट होकर अपरेशन अंडर्टेक कर सके तो अब देखना पड़ेगा कि ये करते क्या है एक है कि पोलेंड खुद अपनी बोजें अपने बॉर्डर पे जमावड़ा कर रा बॉर्डर विद बेलारूस एक इन्टेप्रेटेशन यह है कि ये म्हेंचिज बूव है वो भी उसको काउंटर करने के लिए वहाँ कहे है दूसरी इन्टेप्रेटेशन है कि ये ओफन्सिफ ब्रेपरेशन है तो जो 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 प्रेगोजिन का वैगनर गूप है यह भी कर सकता है यह पोलैंड की तरफ कर सकता है तो मतलब आप कहने हैं कि अभी थोड़ा वेट और वाच की स्तिती में रहना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि आखिर इनका मकसद क्या है और इतनी बड़ी तनाती क्यों की गई है थोड़े दिन में साफ हो जाएगा यह लेकिन है कुछ बड़ा जितनी इस तरह से तनात हजारो वेगनर्स बेलारूस बॉर्डर के नस्दीक बढ़ाई गई है सुरक्षा तो देखे यूकरेन के बॉर्डर गार्ड सर्विस ने यहाँ पर दावा किया है कि बेलारूस बॉर्डर के नस्दीक सुरक्षा बढ़ा दी गई है क्योंकि चुट्टी के बाद बेलारूस पहुच गए हैं हजारों वैगनर्स और ये कुछ भी कर सकते हैं बेलारूस में पांच हजार वैगनर लड़ाके मौझूद हैं और इन वैगनर्स पर ये यूकरेन की बॉटर गार्ट सर्विस ने ये खुलासा किया है देखें बेलारूस में वैगनर की फॉच आईए आपको इस बारे में और जानकारी देते हैं अब तक पांच हजार वैगनर लड़ाके बेलारूस पहुच चुके हैं पांच हजार नमबर और भर सकता है वैगनर चीफ प्रिगोजिन ने लड़ाकों का वहाँ पर स्वागत किय पॉलैंड बॉर्डर के नजदीक वैगनर्स को ट्रेनिंग दी जा रही है बेलारूस की सेना को खास ट्रेनिंग दे रहे हैं वैगनर्स बेलारूस से सटे यूकरेन बॉर्डर पर फुरक्षा बढ़ा दी गई है बेलारूस बॉर्डर से साथ हिलाकों में लाइन माइन्स ब बहुत बड़ा सवाल है, बेलारूस सानिकों को वेगनर क्यों दे रहा है वार ट्रेनिंग, क्या बेलारूस किसी से बड़े युद्ध की तयारी कर रहा है, क्या यूकरिन से अलग किसी से वार हो सकती है, बेलारूस में रूसी वेपन और रूसी नुकलियर वेपन और वेगनर से बेलारूस सबी जो हम वहां पर से तयार हैं, वहां से हम उफेंसिव लाउंच कर सकते हैं, वहां से हम अटैक लाउंच कर सकते हैं, जहां तक रूस का ये आर्गुमेंट है ये तो इंडिपेंडेंट वो अपना काम कर रहे हैं, I don't think anyone is going to buy that, क्योंकि उसके बाद देखी, य क्योंकि इतने सारे कमांडर्स क्रेमलिन में जाकर पूतिन से मिल चुके हैं, तो you know, I don't think anyone is going to buy जो इन दोनों में तो बिलकुल वो अलगाव हो गया है और, you know, Wagner is acting on its own, बिलकुल नहीं, I think everyone understand जो Wagner का फिर वही से connection है पूतिन के साथ, पूतिन ने चाहे माफ कर दिया हो, परंतु वो उसने ये कहा है, जो उनको इस्तेमाल नहीं करेगा, पूतिन ने कहा है, इस्तेमाल नहीं करेगा, but we'll have to wait and see, केवल उनका हम इस्तेमाल प्रयोग करेंगे एफ्रिका में, जो उनके operations है, यहाँ पर हम उनका इस्तेमाल नहीं करेंगे, पूतिन के बीश में मुलाकात हुई है, अभी क्रिमलेन में मुलाकात हुई है, और उनने कहा है, बेलारूस की सेना को वागनर्स ट्रेनिंग दे रहे हैं, आप कैसे देख रहे हैं इसको, तो यह सिच्वेशन टू प्लस टू वाली तो नहीं दिख रहे हैं, आप कैसे देख रहे हैं इसको? पड़ेगी, ताकि अगर खुदाना करस्ता कल वागनर्स टू वहां से कुछ हो, अटैक करता है, तो इनके पास डिफेंड करने को हो, तो इतनी फॉर्स उसको अलग से जो उसको रश्या के जेस्ट अवेलेबल नहीं है, तो एक ठ्रेट है, दूसरा मैं नहीं समझता, वैसे एक दूसरे मुलके साथ दड़ा ही कर रहा है, अभी तक तो रश्या उप्रेंट के लगाई हो गया, रश्या भी इसी वज़ा से बेलरूस से शायद नहीं आ सकता, लेकिन जो वैगनर्डूम को इस्तवाल लांच किया जा सकता है, बेलरूस कह सकता है, यह हमारे कंट्रोल मे नहीं है, और तो उस उस बुद्धे को भी उस एंडल से भी देखा जाए, जो यह वैगनर्डूम आपर कहना है, जल्दी से जनल बक्षी से भी एक रेक्शन लेना चाहता हूं, वो कुछ इसमें इंक्लूड करना चाहते हैं, फिर मैं आपके पास, आप लोगों के पास हारा जनल बक्षी, जल्दी से सर, क्या एड़ करना चाहते हैं आप इसमें? बेलरूस नहीं पढ़ सकता लड़ाई में बीच में, वो बढ़ चुका है पहले साथ, जो मेजर हमके थे, वो बेलरूस के जरीए ही हुए थे, और वो भी चार पोर, टी बिगेस्ट रशन पंसिंट्रेशन अटैक्स केम वाया बेलरूस, ठीक है, और अब की बार जो वैगन करने के, मेरा अंदाज है कि ये क्लैंडेस्टाइन ऑपरेशन करेंगे, जैसे युक्रेइन की इंडेलिजेंस इसे, चलिए मैं इस पर आप से और आगे बात करूँ है, जर की वो ऑपरेशन कैसा हो सकता है, रूसी अधिकारी की परमालू चेतावने आपको देखने चाहिए परमालू हतियारों की खेब बढ़ाना जरूरी ये कहा है, रूसी अधिकारी ने, पश्चिम को सबक सिखाने के लिए नुकलियर डिप्लॉयमेंट जरूरी है, ये कहा है, यहाँ पर रूसी अधिकारी ने, कॉन्टेस्ट एन सिवकोव ने नॉर्थ पोल उडाने की धमकी द सिवकोव ने कहा कि रूस को परमालू हतियारों की खेब बढ़ानी चाहिए, सिवकोव ने कहा पश्चिम को सबक सिखाने के लिए नॉर्थ पोल को उड़ा दे, सिवकोव ने कहा पश्चिम को सबक सिखाने के लिए नीकुलियर डिप्लॉयमेंट जरूरी, सिवकोव ने कहा परमानु हत्यार की डिप्लॉइमेंट दिखनी चाहिए परमानु हत्यारों की गयर पारंपरिक अनकन्वेंशनल तरीकों की और बढ़ना चाहिए ये वो कह रहे हैं इसी बीचे एक और बड़ी ख़बर रूसी पोजीशन पर बड़ा हमला ये जानकारी सामने आ रही है रूसी प्रेसिदेंशल ब्रिगेट का हमला है यूक्रेनी प्रेसिदेंशल ब्रिगेट का हमला है रूसी पोजीशन पर यूक्रेनी हमले में भारी नुप्तान की खबर है अले एक और बड़ी खबर, रुशी रडार आपर यूक्रारी पॉरिस का हमला देखे यूक्राणी हमले में जुपार्वाव्नि LM तबाव हो गया है एकस कालिब्र मिसाइल से spec हमला किया जिसमें रुशी रडार जूपार्वनि एम तबाव हो गया एक और बड़ी खबर, अमेरिकी ATA CMS मिसाइल पर सस्पेंस, बाइडन नराजवाली खबर पर बात है, यूकरेन को देने पर अभी कोई फैसला नहीं है, यूकरेन को ATA CMS देने की जल्दी नहीं ये कहा है, अमेरिका ने, अमेरिकियों के बीच भरोसा खो रहे हैं जलन्सकी, जल नहीं लग रहा जलन्सकी करवाईया, यानि जलन्सकी जिस तरह से यहाँ पर अटिट्ट्यूट दिखा रहे हैं, यह अमेरिका को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है, आईए जलन्सकी को लेकर अमेरिका में इस वक्त सोच, पिंटागन के पूर अधिकारी ने क्या दावा कि आई यहाँ पर देखे, अचले समय कम है यहाँ पर, मेरे पास केवल यहाँ पर 10 सेकेंड है, अमेरिका के इस पूर पिंटागन अधिकारी के इस बयान को आप कैसे देखते हैं? देखे, अधिकारी कुछ भी कह सकते हैं, पर हम तो हम को देखना होगा जो उनकी जो स्टेट है, उनका जो पिंटागन है, स्टेट डिपार्टमेंट है, वाइट हाउस है, नैशनल सेकेरिटी काउंसल सेक्रेटेरियट है, वो क्या सोचता है? और मैं समझता हूँ, अभी त झाउ였ना हूँ, अभी ताहँ पिंटागन है, नैशनल सेक्रेटे प्रोचे जясते हैं, वच."